ठीक है, super profit method second part. Super profit क्या होता है सर? सुपर का मतलब होता है एक्स्ट्रा, और एक्स्ट्रा profit आपको निकालना होगा। यानी profit तो profit है, लेकिन कौन सा profit निकालना पड़ेगा? एक्स्ट्रा profit निकालना पड़ेगा। अब आपके दो तरीके के profit होते हैं। अगर मैं profit को लेके चलूं ना, तो दो तरीके के profit होंगे। एक आपका जो आपने एक्चुअल अर्न किया है, जो आपने एक्चुअल अर्न किया है, ठीक है, और दूसरा जो आपने एक्सपेक्टेड किया था, एक्सपेक्टेड profit. दूसरा जो आपने एक्सपेक्टेड किया था, यानी सर ये profit है और ये आपका अंदाजा, ये आपका अंदाजा, ठीक है ना। दो profit है, एक वो profit जो कि आपका एक्सपेक्टेड है कि भाई मेरा इतना अंदाजा है कि हम इतना profit कमा लेंगे, और एक आपने एक्चुअल अर्न किया है। आप फटाफट से मुझे कमेंट में जवाब दीजिएगा सभी बच्चे, और जितने बच्चे ऑफलाइन है वो भी मुझे जवाब दें। इस profit को हम कौन सा profit बोलेंगे, जो हमने अर्न किया है या एक्सपेक्टेड किया है। मैं एग्जाम्पल छोटे-छोटे लेके समझाने की कोशिश करूंगा। मान लेते हैं मेरा कैपिटल, और कैपिटल छोड़ो इन्वेस्टमेंट कह देते हैं, कैपिटल इन्वेस्टमेंट ही तो होता है। मैंने एक बिजनेस में इन्वेस्ट किया, कैपिटल लगाया एक लाख, और वहां से मुझे रिटर्न, रिटर्न मिलेगा दस परसेंट। यानी मैंने एक बिजनेस के अंदर पैसा लगाया जहां से मुझे रिटर्न बोला गया कि आपको मिलेगा कितना, दस परसेंट। तो जो दस परसेंट निकलेगा तो सबसे पहले मुझे बता सकते हो कि मेरा अर्निंग कितना होगा यहां से। तो आपका इन्वेस्टमेंट कितना है सर, एक लाख, और उसके ऊपर रिटर्न कितना है आपका दस परसेंट, that is आपका आया टेन थाउजेंड। तो आप बता सकते हो कि ये टेन थाउजेंड रुपीज जो है ये आपने एक्चुअल अर्न कर लिया या आपका एक्सपेक्टेड था? क्योंकि ये जो रेट है, आपको रेट कब पता चला था बताइए, ये रेट कब पता चला था आपको? ये रेट पता चला था इन्वेस्टमेंट करते टाइम पे ही, जब आपने इन्वेस्टमेंट किया था तभी रेट था। इसको हम रेट बोलते हैं मार्केट रेट।
ये रेट आपको उसी टाइम पता चल गया। क्या ऐसा पॉसिबल है कि आप जब पैसे लगाओगे और तभी आपको भविष्य से पता चल जाएगा कि इतना पैसा कमाया जाएगा? तो जवाब है ऐसा कभी पॉसिबल हो ही नहीं सकता। तो ये वाला profit कौन सा profit माना जाएगा? ये profit माना जाएगा एक्सपेक्टेड profit. कौन सा profit है ये सर? एक्सपेक्टेड profit है। अब मैं आपसे पूछता हूं, 2023 का मेरा जो सेल्स था वो सेल्स था मेरा 5 लाख और मेरा एक्सपेंस जो था वो था 3 लाख। अब मैंने 2 लाख रुपए मेरी अर्निंग है, ये कौन सा profit है बताओ? ये वाला कौन सा profit बोलोगे आप बताइए? ये वाला कौन सा profit है? 23 में हमने सेल किया 5 लाख का और हमारा एक्सपेंस हुआ 3 लाख का और मेरे पास जो बीच का डिफरेंस होगा वो profit आएगा। इसको कौन सा profit बोलेंगे? फटाफट चैट में कमेंट में बताइए, इसे कौन सा profit बोलेंगे बताओ? एक्चुअल profit जो आपका हुआ है, एक्चुअल profit कौन सा होगा ये? एक्चुअल profit. अब ध्यान दीजिए, एक्चुअल profit को ही हम ना कई बार average profit भी बोलते हैं, average profit. और एक्सपेक्टेड profit को ही कई बार क्या बोलते हैं हम? नॉर्मल profit बोल देते हैं, नॉर्मल profit, ठीक है ना। अब आप मुझे इसी में एग्जांपल बताइए, आपका अंदाजा था, आपका अंदाजा था कितना कमाओगे? 10,000, ठीक है, लेकिन आपने कमाया कितना? तो आपके एक्सपेक्टेशन से ज्यादा कमाया, यानी आपकी कमाई एक्स्ट्रा हो गई ना। कितनी एक्स्ट्रा हो गई आपकी? 10,000 था और कमाए कितने? 2 लाख। तो एक्स्ट्रा कितना हुआ? मैंने क्या कहा? सुपर का मतलब एक्स्ट्रा, इसका मतलब सुपर सर ऐसे निकलेगा क्या? Average profit minus normal profit. क्या super profit ऐसे निकलेगा? जी हाँ। average profit में से क्या करेंगे हम? अब average profit कितना है? 2 लाख माइनस 10,000 कर दोगे तो ये वही profit हो गया ना कि एक्स्ट्रा वाला पार्ट हो गया। इसलिए मैंने सुपर को क्या नाम दे दिया? वो profit जो कि आपका एक्स्ट्रा है। और goodwill हमेशा आपका जो निकलता है ना आपके बिजनेस का, वो goodwill डिपेंड करता है कि आपका जो है कितना एक्स्ट्रा एफर्ट अचानक से profit आने लगा है। और एक्स्ट्रा profit होने का मेन रीजन क्या होता है सर? आपकी goodwill मार्केट में अच्छी होती जा रही है, सेल्स बढ़ता जा रहा है, आपकी रेपुटेशन अच्छी हो रही है, तो इस वजह से हम क्या करते हैं, goodwill निकाल लेते हैं, ठीक है। चलिए सर, यानी सर आगे हम बढ़े इसी कॉन्सेप्ट को लेके, तो super profit क्या होता है?
अगर मैं super profit का फॉर्मूला पूछूं तो super profit क्या होगा? average profit माइनस में नॉर्मल profit. अब ध्यान से देखिए, नॉर्मल profit आपने कैसे निकाला था? जो आपने इन्वेस्टमेंट किया था उसके ऊपर किससे मल्टीप्लाई कर दिया था? रेट से। यानी नॉर्मल profit निकालने के लिए आपको एक चीज की और जरूरत पड़ेगी, अगर रेट आपको दे दिया जाए तो आपको कैपिटल भी जानना पड़ेगा। अगर आपके पास कैपिटल नहीं है तो नहीं निकाल सकते। समझ में आ रही है बात आपको? यानी नॉर्मल profit आप जानना चाहते हो तो आपको एवरेज कैपिटल भी पता करना पड़ेगा। समझ में आ रही है बात? अगर मैं सिर्फ बोलता मेरा रेट दस परसेंट है, निकालो नॉर्मल profit, तो नहीं निकाल पाते हम तो, ठीक है ना। इसका मतलब सर यहाँ पे बात बनती है हमारी, ये है super profit. तो सर हम तो चैप्टर goodwill सीख रहे हैं, तो हाँ जी goodwill का फॉर्मूला क्या होगा? Goodwill is equal to super profit, SP कर दूं इसको, समझ जाओगे, इनटू में number of purchase year, super profit into में नंबर ऑफ परचेज ईयर। समझ आ रही है बात आपको? यहां तक क्लियर है आपको? ठीक है सर। average profit कैसे निकालेंगे? कौन बच्चा बताएगा average profit? या मैंने सिखा दिया है, मेरे को याद है जहां तक। क्या average profit आपको निकालना सिखाना है या डन हो चुका है? सर सीख लिया, ये तो डन हो गया सर। फिर भी जो बच्चे नए होंगे उनके लिए मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। average profit कैसे आएगा? average profit, average profit आपका ईयर वन का profit प्लस ईयर टू का profit, जितने साल दे रखे हैं, प्लस ईयर थ्री का profit, और इसको डिवाइड किससे कर देंगे? और ये profit कौन सा होगा बताओ? बिजनेस का profit, फ्यूचर मेंटेनेबल profit, जो कि हमने पास्ट क्लास के अंदर किया था। समझ में आई बात आपको? अब मुद्दे की बात आती है सर, नॉर्मल profit कैसे निकालेंगे ये बताओ। सर नॉर्मल profit कैसे निकालेंगे ये बताओ, नॉर्मल profit की कहानी बताओ तो माने। ओके सर, ये देखो नॉर्मल profit कैसे निकलेगा बताओ, फॉर्मूला, नॉर्मल profit का फॉर्मूला बता सकते हो? Is equal to capital employed, सिर्फ कैपिटल ही समझो, एम्प्लॉयड तो मैंने एक्स्ट्रा शब्द लगा दिया, अभी समझेंगे। इनटू में रेट डिवाइडेड बाय, याद है आपको अभी यही करा था, कैपिटल इनटू में रेट डिवाइडेड बाय हंड्रेड क्या आ गया था? Normal profit. <coughs> average profit आपको पता चल गया, नॉर्मल profit कैसे पता करना है। अब चैलेंज आपके सामने क्या आएगा बताओ, और क्या चैलेंज आएगा आपके सामने? अगर आप नॉर्मल profit जानना चाहते हो तो आपके सामने चैलेंज आएगा सर, बिल्कुल आएगा चैलेंज, जिसे समझना है और ये, ये सीखना है। क्या हमें कैपिटल एम्प्लॉयड, अगर हमने कैपिटल एम्प्लॉयड समझ लिया तो कुछ बचता ही नहीं है सर, सब कुछ समझ में आ गया। आइए चलिए अब समझते हैं कैपिटल एम्प्लॉयड होता <coughs> क्या है। <coughs> Capital employed, capital employed sir, capital employed क्या होता है? ये कैपिटल ही होता है बिजनेस का। कैसे निकलेगा इसके कुछ मैं फॉर्मूला बता देता हूं या कुछ स्टेप्स लिख लेते हैं। Capital employed is equal to total assets minus में नॉन ट्रेड <coughs> माइनस में लॉस या minus preliminary expense minus discount on issue of shares और माइनस आउटसाइडर लाइबिलिटी और माइनस आउटसाइडर लाइबिलिटी, माइनस यहां से आगे कर देते हैं, माइनस आउटसाइडर लाइबिलिटी यहां कर देते हैं। सर इस पॉइंट को करने से पहले हमें समझना भी पड़ेगा सर आप आउटसाइडर लाइबिलिटी किसकी बातें कर रहे हो, ठीक है ना। अगर मैं आपके सामने एक बैलेंस शीट बना दूं सिंपल से ही, चलिए समझ लीजिए। अगर एक बैलेंस शीट बना दूं, इधर लाइबिलिटी इधर एसेट्स, इधर आपका शेयर कैपिटल होता है, इधर रिजर्व एंड सरप्लस होगा <coughs> है ना, इधर आपका क्रेडिटर होगा, इधर आपका डिबेंचर होगा, ठीक है, इधर आपका फिक्स एसेट्स होगा, इधर आपका इन्वेस्टमेंट होगा, इधर आपका करंट एसेट्स होगा। कुछ इस तरीके से एसेट्स और लाइबिलिटी का कहानी चलता है। तो आपका शेयर होल्डर फंड, यानी सर आप इन दोनों पार्ट को छोड़ दीजिए, ये होते हैं इनसाइडर, क्योंकि ये तो बिजनेस के अंदर के ही लोग हैं। कैपिटल किसका होगा? जो बिजनेस के अंदर है वही लोग होंगे कैपिटल में सर। और ये कौन होंगे सर? जो बाकी बच गए लाइबिलिटी, ये इसको बोल देते हैं हम आउटसाइडर।
या फिर इसको हम एक और नाम से जानते हैं एक्सटर्नल। किस नाम से जानते हैं हम? एक्सटर्नल लाइबिलिटी। अगर आपने ग्यारहवीं क्लास में थ्योरी पढ़ा हो तो वहां पे भी होता है एक्सटर्नल लाइबिलिटी और इंटरनल लाइबिलिटी, ठीक है। इसके बाद सर फिक्स एसेट्स और इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट क्या होता है? मान लो आपने बिजनेस में इन्वेस्ट किया, बिजनेस के अंदर इन्वेस्ट कितना किया आपने? दस लाख, दैट इज आपका कैपिटल। क्या हो गया आपका कैपिटल। दस लाख में से अभी आपने आठ लाख ही यूज किया, तो बाकी के दो लाख तो आपके ऐसे थे जो कि आप बचे हुए थे। इस दो लाख का आप क्या करोगे बताओ? बैंक में पड़े होंगे या आपने कहीं इन्वेस्टमेंट कर दिया होगा। तो इस दो लाख का मान लिया जाए आपने क्या कर दिया सर? एफडी कर दिया। एफडी पे आपका ब्याज आ गया पांच हजार। आपका एफडी पे ब्याज कितना आ गया सर? पांच हजार। और इस आठ लाख पे भी आपने जो पैसा यहां से आपको भी profit आया, इससे profit मान लेते हैं आपको आया बीस हजार का। अब सर दो दो profit हो गया आपका, एक ये profit हो गया, एक ये profit हो गया। तो आपको कौन से वाला profit लेना है पता है? जो बिजनेस की इनकम से हुआ, ये आपका बिजनेस थोड़ी ना, ये तो एक्स्ट्रा पैसा पड़ा था। तो आपको जो profit कंसीडर कौन सा करना है, सिर्फ बीस हजार। अगर कोई आपको, अगर मैं बोलूं भाई साहब आपका टोटल profit पच्चीस हजार है और आपने ना एफडी पे पांच कमाए, तो मैं बोलूंगा भाई एफडी पे पांच कमाए तो इसे तो हटा ही दे, ये profit तो है ही नहीं, तो हमारा profit कितना आएगा? बीस हजार है। समझ में आई बात आपको? तो सबसे पहले टोटल एसेट्स, और टोटल एसेट्स जो लिया जाएगा ना वो भी कौन सा होगा? मार्केट वैल्यू। वो भी कौन से वाला लेंगे हम? मार्केट वैल्यू। मैं लिख देता हूं वो भी कौन सा होगा, यहाँ पे ब्रैकेट में लिख देते हैं मार्केट वैल्यू वाला, ठीक है। उसमें से क्या माइनस करेंगे? नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट। जितने भी इन्वेस्टमेंट है वो हमारे नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट ही होते हैं। नॉन ट्रेड मतलब मेरा वो व्यापार ही नहीं है करना, तो उसे नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट में रखा जाएगा, तो ये माइनस कर देंगे। प्रिलिमिनरी एक्सपेंस, ये तो सर एसेट्स बिल्कुल बेकार का एसेट्स है, ये तो बिल्कुल खत्म, मतलब कि ऐसे खर्चे होते हैं, बताए थे जो बिजनेस के स्टार्टिंग में, तो इस किसी काम का ही नहीं है। Discount on issue of share, sir discount on issue of shares भी, शेयर्स लिख दिया मैंने, इस पे तो होता ही नहीं। Discount on issue of debenture होगा क्योंकि अब डिबेंचर। सर ये फिक्टिशियस मतलब वैल्यूलेस एसेट्स, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है। आउटसाइडर लाइबिलिटी मतलब मैंने अभी बता दिया। एक और पॉइंट इसमें से माइनस कर देंगे सर, goodwill. अगर आपको goodwill भी बैलेंस शीट में दे रखा है तो सर goodwill निकाल ही रहे हो तो आपको goodwill यहां रखना ही नहीं है, goodwill भी क्या कर दोगे आप? माइनस कर देंगे। goodwill भी क्या करेंगे इसमें से? माइनस कर देंगे। मैं थोड़ा लेंदी हो जाएगा ये, मैं दूसरे तरीके से करने की सोच रहा था, चलो आ, या इसको ऐसे कर दें, टोटल एसेट्स माइनस करके ये ऐसे कर देते हैं ना। ये थोड़ा सा ना आपको नोटिंग में भी थोड़ा परेशान करेगा। पहले ये वाले पॉइंट सारे क्लियर हो गए तो मैं डिलीट कर रहा हूँ इसे। समझ में आया ये पॉइंट क्या था? ठीक है, तो इसको डिलीट कर देते हैं। चलिए आ जाइए, मैं एक बार इसको दोबारा आप ध्यान से देखिएगा, आपको भी समझ में आ जाएगा और आपको कैपिटल एम्प्लॉयड अच्छे से ही समझ में आ जाएगा। और मेन काम तो सर इसमें कैपिटल एम्प्लॉयड है, जिस बच्चे ने कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लिया उसका खत्म ये चैप्टर। <coughs> तो क्या लेंगे हम, पहले लेंगे टोटल, चलिए ये निकालना सीख रहे हैं। क्या लेंगे हम पहले, टोटल एसेट्स। और सर टोटल एसेट्स कौन सा लोगे आप बताओ? Sir market value. इस टोटल एसेट्स में से माइनस कर दोगे, क्या कर दोगे, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट। इसमें से माइनस कर दोगे goodwill अगर है तो, कौन से वाला सर, ओल्ड वाला। और क्या माइनस कर दोगे इसमें से, प्रिलिमिनरी एक्सपेंस। और क्या माइनस कर दोगे इसमें से, discount on issue of shares, हाँ डिबेंचर। और क्या माइनस कर दोगे सर इसमें से, एक्सटर्नल या आउटसाइडर। तो जो आपको रिजल्ट मिलेगा ये मिलेगा कैपिटल एम्प्लॉयड। ये क्या मिलेगा, कैपिटल एम्प्लॉयड। सबसे पहले कैपिटल एम्प्लॉयड समझ में आया आपको सर? <clears throat> यहां पे जो कैपिटल एम्प्लॉयड बताया जा रहा है ना, इसकी कहानी एक और बता दें। ये जो कैपिटल एम्प्लॉयड आपको बताया गया है, ये कैपिटल एम्प्लॉयड पता है कौन सा है सर? ये कैपिटल एम्प्लॉयड है एवरेज कैपिटल एम्प्लॉय।
सर ये जो कैपिटल एम्प्लॉयड है, पता है कौन सा कैपिटल एम्प्लॉयड है? एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड। यानी सर हमने अभी जो सीखा है क्या यही एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड है जो आप सिखा रहे थे? नहीं जी नहीं, ये जो आपने सीखा है ना दैट इज आपका है कौन सा कैपिटल? नॉर्मल, सिर्फ आपने कैपिटल एम्प्लॉयड निकाला है, that is not average capital employed. अगर आप इतनी कैलकुलेशन कर लेते हो तो आप क्या निकाल पाओगे? ओनली एंड ओनली आप निकाल पाओगे सिर्फ और सिर्फ ये कैपिटल एम्प्लॉयड। समझे बात? एवरेज नहीं निकालना सीखा अभी आपने, ठीक है। एवरेज का मतलब क्या होता है? <coughs> चलिए, एवरेज का मतलब क्या होता है sir? Average capital employed. Average capital employed क्या होता है? कैपिटल एम्प्लॉयड का मतलब बेसिकली समझना, ये सर नॉर्मल कैपिटल को ही कैपिटल एम्प्लॉयड करते हैं, लेकिन क्योंकि हमें जो रिटर्न निकालना है वो कैपिटल पे निकालना है, लेकिन कैपिटल तो पूरे साल में फ्लक्चुएट हो जाता है। अभी लगाया था मैंने एक लाख, पांच मिनट बाद हो गया एक लाख पांच हजार, फिर पांच मिनट बाद हो गया मान लो सेल होने के बाद एक लाख दस हजार, फिर हो गया अस्सी हजार, फ्लक्चुएट हो रहा है। तो हम डायरेक्ट एक कैपिटल जो लगाया गया उस पर नहीं लगा सकते हम। तो आपका सही कैपिटल क्या होगा जो पूरे साल में आपकी एवरेज होगी। मान लेते हैं एक महीने आपने कमाया पांच हजार, एक महीने कमाया आपने आठ हजार, तो आप सैलरी क्या बताओगे? नहीं बता पाओगे। तो आप एवरेज निकाल के बता सकते हो यार महीने के चार हजार तो बन ही जाते हैं, पांच और तीन आठ, और उसको डिवाइड किससे कर दोगे? दो से, चार हजार महीने कमा लेते हैं। आप ये नहीं बोल सकते कि सर इस महीने, पिछले महीने तो पांच कमाए थे, इस महीने तीन, अगले महीने पता नहीं क्या होगा। आप क्या करोगे, सबको डिवाइड करके। तो हमें एवरेज निकालना है। तो एवरेज निकालने के लिए क्या चाहिए आपको? ओपनिंग कैपिटल एम्प्लॉयड, मैं डबल ई लिख रहा हूं एम्प्लॉयड को, ठीक है, कैपिटल एम्प्लॉयड को डबल ई लिख रहा हूं, प्लस क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड। आप जब नोटिंग करेंगे तो आप पूरा कैपिटल एम्प्लॉयड, मेरे पास स्पेस बचेगा नहीं इसलिए मैंने लिख दिया, ठीक है। और इसको डिवाइड किससे कर देंगे हम, बताओ? दो से। ये क्या निकल गया हमारा? एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड। यानी आपको ओपनिंग कैपिटल पता चल जाए और क्लोजिंग कैपिटल पता चल जाए, डिवाइड टू से कर दोगे तो क्या आ जाएगा? एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड। अब कहानी समझो आप कि सर ओपनिंग और क्लोजिंग में फासला क्या है, क्यों ओपनिंग और क्लोजिंग अलग होता है। मैंने एक जनवरी या एक चार, समझना आप बात को, अगर आप ध्यान से देखो, मैंने एक चार दो हजार तेईस में अपना व्यापार स्टार्ट किया और मैंने कैपिटल लगाया एक लाख। जब बिजनेस किया तो profit होना चालू हो गया, फिर मेरा profit हो गया, यहां पे profit हुआ मेरा मान लेते हैं बीस हजार, और साल के एंड में जब मैंने इकतीस तीन दो हजार चौबीस, अभी आया नहीं है, दो हजार चौबीस में मैंने चेक करूंगा तो मेरा कैपिटल मुझे नजर कितना आएगा?
ठीक है? सेम अगर देखा जाए दूसरी तरफ हम चले तो अगर आपका एक लाख रुपए का profit है और अगर मान लो बीस हजार का आपका नुकसान हो गया यहाँ पे, तो आपका कैपिटल कितना दिखेगा? यानी सर ओपनिंग और क्लोजिंग के बीच में जो फासला तय कर रहा है ना, वो सिर्फ और सिर्फ एक ही कैपिटल तय कर रहा है, दैट इज आपका profit. पार्टनरशिप में आप किया करते थे ड्राइंग, आपका हो जाता था एडिशनल कैपिटल, लेकिन कंपनी में ऐसा नहीं होता क्योंकि हम सीख रहे हैं corporate account, यहाँ पार्टनरशिप का कॉन्सेप्ट नहीं है, तो यहाँ पे ड्राइंग वगैरह तो होना ही नहीं है सर। यहाँ पे ना तो आपका एडिशनल कैपिटल होना है, जो था वही रहना है। तो इसके बीच का जो मेजर फासला है आप देखोगे ये है। और अगर मैं आपसे पूछूँ आप इसका एवरेज बताइए, तो कौन बच्चा इसका एवरेज बताएगा बताओ। मैंने पूछा आपका इस कैपिटल का, मैम एक ये है ऑप्शन नंबर वन और option number two. Option number one का एवरेज बता दो कितना आएगा, चलो कमेंट में बता दो जो बच्चे लाइव में और आप बच्चे ऑफलाइन में बैठे हो, बताओ क्या आएगा एवरेज, कितना आएगा? एक लाख। ये हमारा इस डेट का कैपिटल है सर और ये इस डेट का कैपिटल है। हमें एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड के लिए क्या चाहिए? ओपनिंग कैपिटल चाहिए और क्लोजिंग कैपिटल। बड़ा आसान सा बात है। क्या मेरे इस एग्जाम्पल में आपको ओपनिंग कैपिटल दिख रहा है, कितना है, और क्या क्लोजिंग भी दिख रहा है, कितने हैं? तो दोनों बातें मिल गई तो एवरेज निकालने में कोई प्रॉब्लम थोड़ी ना है। बताओ एवरेज क्या होगा? एक लाख दस हजार, एक लाख दस हजार, भूमि ने बोला दो लाख बीस हजार, गलत है भूमि आपका जवाब। सैली का एक दस, एक दस, तो बिल्कुल सही जवाब है जी। एवरेज कैपिटल क्या होगा हमारा? एक लाख दस हजार। कैसे निकाला? बड़े आसान से आपने तरीके से निकाल दिया। ये तो मैं कहूँगा बच्चों वाला सवाल दे दिया था मैंने आपको। Divided by two, that is आपका आ गया एक लाख दस हजार। चलिए ऑप्शन नंबर टू में भी बता दीजिए एवरेज क्या है। ऑप्शन नंबर टू में देखते हैं सबसे पहले कौन जवाब देता है लाइव क्लास के बच्चों में। एक दस, एक दस। ऑप्शन नंबर टू में भी बताइए, जवाब दीजिए फटाफट। नब्बे हजार, पता नहीं बीस हजार क्यों कह रहे हो, नब्बे हजार, नब्बे हजार, नब्बे हजार। शुरू आपका गलत है ये। सर कैसे निकाला ये? एक लाख ओपनिंग में था और क्लोजिंग में अस्सी हजार और डिविजुअल बाय टू कितने हो गए? नब्बे हजार। क्या आपको ओपनिंग कैपिटल और क्लोजिंग कैपिटल दे दे तो आप एवरेज निकाल सकते हो? सच बात है ये, और ये आप समझ में भी आ गए आपको कि कैसे निकालेंगे। लेकिन आप ध्यान से देखो ना, तो इन दोनों का फासला अगर तय करने की बात करें ना, इन दोनों के डिफरेंस है ना, वो सिर्फ और सिर्फ एक ही ये चीज है।
ठीक है, क्या है? सिर्फ और सिर्फ profit. एक और तरीके से मैं आपको एवरेज कैपिटल निकालना सिखाऊँगा। अगर मैं देखा जाए ओपनिंग कैपिटल के अंदर मात्र इसका आधा अगर मैं जोड़ दूँ तो बात तो वही आ जाएगी ना। दिमाग लगाइए, अगर ओपनिंग कैपिटल है और एवरेज किसका करना है, अगर मान लो ओपनिंग कैपिटल और क्लोजिंग कैपिटल में बोलो profit को नहीं ऐड करेंगे, फिक्स रखेंगे, तो बीच का जो डिफरेंस होगा सिर्फ profit होगा, तो हमें किसको एवरेज कर देना है, सिर्फ profit को एवरेज कर देना है, तो आ सकता है। यानी अगर मैं एक और फॉर्मूला आपसे बोलूं तो गलत बिल्कुल भी नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे लिखूं एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड, मैं अगर बोलूं opening capital capital employed plus में वन बाय टू profit बोल सकते हैं, और लॉस हुआ तो क्या कर देंगे, माइनस में वन बाय टू लॉस। आप इधर ध्यान देखिए, इन दोनों के बीच का फासला बीस हजार, अगर मैं इसके अंदर वन बाई टू इसका माइनस कर दूँ, लॉस माइनस करेंगे ना, that is ten thousand minus करोगे तो रिजल्ट तो नब्बे ही आना है। तो मैं लॉस वाला पॉइंट नहीं लिख रहा हूँ, मैं समझ रहा हूँ कि आप समझ, समझ पाओगे। अगर लॉस आ गया तो घबराने की जरूरत नहीं, आप सीधा कर सकते हो। यहाँ तक समझ में आ रहा है सबको क्लियर। दूसरा क्या हो सकता है सर, और अगर आपको क्लोजिंग दे दे तो क्लोजिंग से कैसे निकालेंगे? सिंपल सी बात है, आपको क्लोजिंग एम्प्लॉयड माइनस कर देंगे यहाँ पे one by two of profit. Check करिए, अगर मैं आपको क्लोजिंग दे दूँ, that is आपका क्या है वन ट्वेंटी, और मैंने आपको दे दिया जी profit कमाया बीस हजार, तो आप इसमें से profit को माइनस कर देंगे एवरेज, यानी दस हजार माइनस कर देंगे। दस हजार क्या करेंगे आप, माइनस कर देंगे, तो रिजल्ट क्या आएगा? तो क्या ये फॉर्मूला भी बन सकता है हमारा? लेकिन लॉस होगा तो वही माइनस वाला क्या हो जाएगा वहाँ पे, प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपको एवरेज कैपिटल समझ में आ रहा हो तो हम आगे बढ़ेंगे। क्या आपको कैपिटल एम्प्लॉयड की कहानी समझ में आई? और एवरेज आपको ऐसे भी हो सकता है, जरूरी नहीं है कि आपको ये सारी जानकारी दे, जरूरी नहीं है कि ओपनिंग हो सकता है सवाल में आपको क्लोजिंग कैपिटल दे दे एम्प्लॉयड और बोल दे profit कितना कमाया। तो आपको कौन सा profit निकालने के लिए फॉर्मूले में जो यूज होना है, नॉर्मल profit निकालने के लिए कौन सा कैपिटल चाहिए, एवरेज वाला चाहिए। तो अगर आपको profit गिवन है और आपको कैपिटल एम्प्लॉयड भी क्लोजिंग दे दिया तो आपको एवरेज निकालने के लिए ये सहायता हमें हेल्प कर देगा।
ठीक है। और अगर ओपनिंग गिवन है तो ये हेल्प कर देगा। अगर ओपनिंग और क्लोजिंग दोनों ही गिवन है तब तो आँख बंद करके डिवाइडेड बाय टू करना है, प्लस करके आंसर आ जाएगा। क्योंकि मैंने क्या कहा सर, super profit के नॉर्मल profit कैसे निकालोगे, कैपिटल एम्प्लॉयड इनटू में रेट डिवाइडेड बाय हंड्रेड। फिर मैंने बोला कैपिटल एम्प्लॉयड का मतलब क्या होगा, एवरेज कैपिटल। समझ रहे हो बात आप, क्लियर है यहां तक? ठीक है। अब देखिए <coughs> ये वाला जो रेट है ना, ये वाला रेट हमेशा गिवन होगा, ये मार्केट का रेट है, ये रेट हमेशा क्या होता है हमें सवाल में गिवन होता है। average profit भी ऑलवेज गिवन होगा, नहीं तो निकालने का तरीका बता देगा फ्यूचर मेंटेनेबल profit से। यहां तक समझ में आए? तो super profit का फॉर्मूला क्या है सर, goodwill निकालने का super profit method से super profit और इनटू में number of purchase year. Clear है यहां तक सर? super profit into में number of purchase year. Super profit कैसे निकलेगा सर? super profit निकलेगा हमारा कैसे, कहां गया, लिखा ही नहीं, हाँ ये तो रहा। super profit निकलेगा average profit minus average profit आपको पता है। नॉर्मल profit कैसे निकलेगा आपका, नॉर्मल profit निकलेगा एवरेज कैपिटल इंटू में रेट। अगर यहां तक पहुंच जाओगे तो आपका सवाल ही कंप्लीट हो जाता है। समझ आ रहा है यहां तक? हम कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं फिर हमें और क्लियरिटी मिल जाएगा। ठीक है, चलिए <coughs> इसको अभी बाद में करेंगे, हम रेट निकालने का है थोड़ा सा, हम जो अभी हमने सीखा है फिलहाल वो क्वेश्चन नंबर सिक्स करते हैं। और यहाँ पे रेट ऑफ रिटर्न भी गिवन है और super profit के हिसाब से goodwill बोला गया है जो कि हम निकाल के दिखाएंगे अभी। और सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में भी आए हुए हैं और किताब के अंदर भी मिल जाएंगे। हर किसी को मेरे हिसाब से क्वेश्चन तो क्लियर होगा, यस और नो? क्वेश्चन क्लियर है? ठीक है, चलिए <coughs> पढ़ते हैं। हमें कहता है कि कुछ आपको लाइबिलिटी गिवन है जिसमें प्रेफरेंस शेयर है, इक्विटी है, रिजर्व इंक्लूडेड है, टैक्स गिवन है आपको और डिबेंचर है, क्रेडिटर गिवन है। ठीक है सर, तो हमें यहाँ पे एसेट्स में goodwill, fix assets, investment, current, preliminary expense, discount on issue of debenture वगैरह वगैरह गिवन है। कहता है the average profit, the average profit of the company after deducting the interest on debenture and taxes, यानी जो profit आपको बता रहे हैं उसमें से हमने इंटरेस्ट माइनस कर दिया और टैक्स को भी माइनस कर दिया। ठीक है सर, हमें वही profit लेना है जिसमें से ये सारी चीजें माइनस हो, इकतीस हजार। कहता है the market value of the machinery including the assets, including in the assets rupees five thousand more. यानी जो मशीनरी कहता है the market value of the machinery including in the assets is five thousand more, यानी जो आपको इस एसेट्स के अंदर एक मशीनरी होगा कोई भी, उस मशीनरी को जोड़ा हुआ है, वो अब जितने का भी जुड़ा था वो उतना नहीं रहने वाला, पाँच हज़ार रुपए और बढ़ जाना है। यानी मार्केट वैल्यू ऑफ़ अगर फिक्स एसेट्स की बात करूँ तो one lakh eighty five thousand आ जाएगा। क्लियर है? आगे कहता है क्वेश्चन में expected rate of return ten percent, जो कि मैंने कहा था, एक्सपेक्टेड समझ रहे हो ना कि हम फ्यूचर में इतना कमा लेंगे, और ये रेट किस काम आता है? नॉर्मल profit निकालने के। Calculate the value of goodwill at the three time of super profit, जो भी सुपर profit निकालोगे उसका तीन गुने हो जाएँगे। ठीक है, आपको average profit ऑलरेडी इस सवाल के अंदर गिवन है। समझ रहे हो बात आप? अब मुद्दे की बात है, <coughs> goodwill कह रहा है, goodwill कह रहा है ये goodwill आप निकालोगे कैसे सर? सुपर profit इंटू में थ्री टाइम, इंटू में तीन कर दोगे। आपको सुपर profit निकालना है तो सुपर profit क्या कहता है? Super profit is equal to average profit minus में, सर average profit क्या कहता है क्वेश्चन में गिवन है सर इकतीस हजार, लेकिन मैंने कहा था जो ये profit गिवन है ये बिजनेस का profit होना चाहिए। आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे आपने बीस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट किया है, जिसके ऊपर आपने कमाया भी है कितना, पांच परसेंट कमाया होगा। तो अगर इस पे पांच परसेंट की कमाई वो भी इसके अंदर इंक्लूडेड होगा, अजम्पशन ले रहे हैं कि किसमें इंक्लूडेड है, इसी में। तो व्यापार का profit, बिजनेस का profit तो भैया इकतीस हुआ ही नहीं ना, सोचो बिजनेस का profit तो नहीं हुआ, क्योंकि इसके अंदर माना जाएगा कि सर आप बीस हजार पे जो आप पांच परसेंट की इनकम कमा रहे हो, that is आप एक हजार रुपए जो कमाई की है, ये तो बिजनेस का profit है ही नहीं, ये तो आपका ऐसा ही आ गया, आपने पैसा स्पेयर पैसा पड़ा हुआ था लगाया और आ गया। तो बिजनेस का profit अगर मैं average profit आपको बोलूं तो average profit आएगा पहले मेरे सवाल के अंदर, average profit अगर मैं बोलूं यहां पे एक हजार ये, ठीक है, अगर average profit निकालूं यहां तो सर average profit आएगा हमारा इकतीस हजार तो है, और इसमें सर हजार रुपए ना इंटरेस्ट वाला हमारा बिजनेस से रिलेटेड ही नहीं होता कभी, that is आपका क्या आ जाएगा यहाँ पे, कोई डाउट? अब हमें क्या निकालना है सर? नॉर्मल profit निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें एवरेज कैपिटल चाहिए और इनटू में क्या चाहिए, रेट चाहिए, ठीक है। profit सवाल में आ गया आपका तीस हजार, मैंने बोला average profit ही हमारा एक्चुअल profit होता है, बताया था कि average profit ही, याद है भूल गए, अभी बताया था ना, average profit ही जो होता है वो कौन सा होता है हमारा एक्चुअल profit. तो हम एक्चुअल profit तो निकाल चुके हैं, और बैलेंस शीट के अंदर जो भी जानकारी है, ये देखिए कौन से तारीख की गिवन है बैलेंस शीट के अंदर जानकारी, इकतीस। इकतीस का मतलब जो भी हम कैपिटल निकालेंगे फॉर्मूले को यूज करके माइनस प्लस करके, वो कौन से वाला निकलेगा, क्लोजिंग निकलेगा।
और हमें कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए अभी हमने फॉर्मूला भी लिखा है, ये इस तरीके से हम कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल सकते हैं। और जो कैपिटल एम्प्लॉयड बैलेंस शीट के डेटा को एक्सट्रैक्ट करके निकालेंगे वो कौन सा कैपिटल एम्प्लॉयड निकलेगा? क्लोजिंग। अगर आपको क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड पता चल जाए और profit पता चल जाए तो एवरेज निकाल ही सकते हो। ये फॉर्मूला लगाया। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड निकाल लेते हैं यहीं पे। चलिए capital employed, capital employed double E कर रहा हूं, ठीक है ना। Capital employed is equal to हमें क्या लेना है पहले, टोटल एसेट्स। फॉर्मूले के हिसाब से क्या लेना है हमें, टोटल एसेट, that is आपका टोटल एसेट्स देखा जाए तो तीन लाख, लेकिन मार्केट वैल्यू लेना है तो पांच हजार और ऐड कर देंगे इसमें, तो टोटल एसेट्स कितना हो जाएगा हमारा, तीन लाख पच्चीस हजार और प्लस में पांच हजार, that is, हर बच्चा इससे एग्री है, ठीक है। अब इसमें माइनस करना चालू करो। माइनस क्या कर दें हम इसमें से, लेस कर देंगे सबसे पहले goodwill, अगर दे रखा है तो। क्या सवाल में goodwill गिवन है? जी goodwill गिवन था, कितने का, माइनस करिए, माइनस कर दीजिए यहां से, क्या माइनस कर दीजिए प्रिलिमिनरी एक्सपेंस डिस्काउंट, तो प्रिलिमिनरी एक्सपेंस और लेस कर देंगे क्या हम, डिस्काउंट। तो सर प्रिलिमिनरी एक्सपेंस कितने हैं, थोड़ा गैप है वो आप मैनेज करिएगा थोड़ा, और ये कितने हैं। अब क्या बोला था, माइनस कर दीजिए एक्सटर्नल लाइबिलिटी। सर एक्सटर्नल क्या क्या है ढूंढ लेते हैं। सर मैंने बोला था प्रेफरेंस शेयर हो, रिजर्व एंड सरप्लस तक की जो भी कहानी है, ये सारा का सारा कौन सा माना जाएगा हमारा, इंटरनल माना जाएगा। ये सारा कौन सा माना जाएगा, यानी सर एक्सटर्नल में एक दो तीन, ये तीनों माइनस करना होगा। रिजर्व नहीं है, ये प्रोविजन फॉर टैक्स है। आ, एक मिनट, कहता है प्रोविजन फॉर टैक्सेशन कितना है, दस हजार, तो ये एक्सटर्नल लाइबिलिटी का पार्ट माना जाएगा दस हजार। तो टोटल एक्सटर्नल लाइबिलिटी अगर आपसे पूछूं तो पच्चीस हजार और पचास पिछहत्तर और दस पिचासी, एटी फाइव, ठीक है। तो लेस कर देते हैं आउटसाइड लाइबिलिटी, यही ब्रैकेट में लिख दूंगा कितने, दस प्लस कितने, पांच प्लस कितने, पच्चीस, पांच है पचास है, पचास है, तो पिचासी। अब बता दीजिए आपका कैपिटल एम्प्लॉयड क्या आया, ये क्लोजिंग आएगा, हाँ दो lakh, that is closing capital employed. हमें कौन सा कैपिटल एम्प्लॉयड चाहिए rate of return normal profit निकालने के लिए? एवरेज वाला। तो एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड कैसे निकालेंगे बताइए? एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड, हमारे पास क्लोजिंग है तो क्लोजिंग वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। क्लोजिंग कैपिटल एम्प्लॉयड, मैं शॉर्ट थोड़ा सा यूज कर रहा हूं, और माइनस क्या कर देंगे हम, क्योंकि क्लोजिंग से जब हमें जाना होता है एवरेज में तो माइनस करते हैं, और ओपनिंग से जब जाना होता है तो क्या करते हैं, प्लस। तो minus one by two of यानी average profit. तो यहां देखा जाए तो दो लाख और profit कितना था, तो कितना माइनस कर दें, एवरेज बोला जाए तो इसका वन बाई टू मैं डायरेक्टली लिख रहा हूं पंद्रह, तो कितने आ गए, दो लाख पांच हजार आ गया, ठीक है, दो लाख पांच हजार। अब हमें यहां पे क्या जानना है, normal profit. Sir normal profit क्या कहता है, नॉर्मल profit कहता है कैपिटल इनटू में रेट बाय, तो सर कैपिटल कितने हैं, सर कैपिटल दो लाख पांच हजार। कैपिटल कौन से वाला, मैंने बताया था एवरेज वाला, इनटू में rate ten percent, that is लो जी। अब क्या हम निकाल सकते हैं super profit, thirty thousand minus में क्या आ गया बताओ, यही कर देते हैं नौ हजार। क्या goodwill निकल सकता है? मैं रफली कर रहा हूं जबकि आपको इसके आगे स्टेप को लेके जाना है, मैं आगे ही ले जाता हूं, नहीं तो आप भी ऐसे ही कर दोगे फिर पता चला। चलिए आगे मैं लेके जा रहा हूं sir. Super profit, super profit is equal to तीस हजार माइनस बीस हजार पांच सौ, that is ninety five hundred, ठीक है। और <coughs> क्वेश्चन क्या कह रहा था, कितने टाइम, थ्री, दो बीस बाईस, चलिए goodwill पिचानवे सौ आ रहा है इसका डिफरेंस, या दस पांच सौ, डिफरेंस कितना आ रहा है बताओ? हाँ पिचानवे सौ आ रहा है, चेक करो, पच-, पिचानवे सौ ही आएगा। और इनटू में कितने टाइम बोला था उसने, क्या आ रहा है देखिए, कितने आ रहे हैं, अट्ठाईस हजार। आंसर क्या है, चौंतीस। इसका टोटल सही बताओ, सही करा या गलत करा? थ्री थर्टी कहता है reserve include provision for taxation ten thousand rupees. तीन तीस माइनस दस हजार माइनस, अरे इन्वेस्टमेंट तो माइनस करना भूल ही गए, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट फॉर्मूले में क्या था, मैंने लिखा ही नहीं लिखा यहाँ, नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट वो तो रह गया ना, समझ रहे हो। तो यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ भाई, आप देख रहे थे, आपको बता देना चाहिए था। नॉन ट्रेड इन्वेस्टमेंट लेस कितने, अब ये कितने आ जाएँगे आपके भाई, मैं क्या चेंजेस कर रहा हूँ सभी बच्चों को समझ में आना चाहिए, जो लाइव क्लास में स्टूडेंट है उनको भी समझ में आ जाना चाहिए। That is ये दो लाख और ये कितना आ गया, और मैं थोड़ा चेंज यहाँ पे भी कर दूँगा, यहाँ भी चेंज कर देंगे, यहाँ भी चेंज हो जाएगा। अब कितना आ रहा है चेक करो, ग्यारह हजार, ग्यारह हजार पाँच सौ मल्टीप्लाई थ्री क्या आ रहा है बताओ। ठीक है, तो हमारे कॉन्सेप्ट में कोई गड़बड़ी नहीं था, वो हम लेना भूल गए थे। ठीक है, क्लियर है सभी को? लाइव वाले बच्चों ने भी नहीं बताया सर आप भूल गए हो, चलो ठीक है कोई बात नहीं, समझ में आ गया। एक और सवाल करेंगे अभी हम। ये कौन सा था हमारा, सुपर profit कैपिटल। अगर सुपर और एवरेज आ गया तो कैपिटलाइज तो वैसे ही हो जाना है आपका।